बंगलादेश में हिंदू मंदिरों और घरों पर हो रहे हम लोग को लेकर वहां के हिंदू चिंतित हैं धाका के प्रसिद प्राचीन मंदिर धाकेश्वरी से टीवी 9 की ये रपोर्ट देखिया धाकेश्वरी मंदिर वो मंदिर जिसके नाम पर धाका सहर का नाम पढ़ा वो मंदिर जिसका एक लंबा इत्यास है मानिता ये भी है कि मा सती के मुकुट का रत्म यहीं पढ़ गी रहा था और इसी वज़े से ये तमाम सक्कीपितों में से एक सक्कीपित दाकेशवर मंदिर में हिंदू समा से जुड़े लोग जमा हैं वो बता रहें कि बंगलादेश में जब सरकार बदलती है पहला हमला हिंदू पर होता है मंदिर का प्रमंदन देखने बालों ने भी बताया कि हालात अभी पूरी तरह से ठीक नहीं है और वहीं हमलों के खिलाफ बंगलादेश के हिंदू ने ढाका में जोरदार प्रदर्शन किया अल्प संक्यक समुदाय अब अंतरिम सरकार की मुख्या महम्मद यूनुस से मिलकर अपनी मांग को रखेगा बंगदेशी हिंदू और चात्रों का एक प्रतिनिदी मंडल आज महम्मद यूनुस से मुलाकात करेगा और अपनी मांग रखेगा जिसमें अल्प संक्यकों पर अत्याचा रोकें और पिडितों को मुआफजद हैं अल्प संक्यक सुरक्षा कारून तुरंत लागू करें अल्प संक्यक मामलू का मंत्राले स्थापित करें हिंदू धार्मिक कल्यान ट्रस्ट को हिंदू फांडेशन में बदलें शेक्षणी संस्थान में अल्प संक्यकों के लिए पूजस्थल बनें संस्कृत और पलिशिक्षा बोड का अधुन की करण करें